नमस्ते, Kusum ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको भी डोसा खाना बहुत पसंद है तो चलिए बिना डोसा पैन और बिना दाल चावल को भिगोए आज मैं बहुत ही इजी ट्रिक से ये एकदम हेल्दी डोसा बनाना के लिए बताऊंगी और बहुत ही जल्दी सुबह के ब्रेकफास्ट में आप बना सकते हैं फ्रेंड्स। कम तेल में ये डोसा एकदम बनकर रेडी होगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। क्रिस्पी तो इतना बनेगा कि जो आप जो नॉर्मल डोसा बनाते हैं ना उसको भी आप भूल जाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं ली हूँ नॉर्मल जो चावल होती है ना, आप लोग जो चावल खाते हैं ना आप वो भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं अरवा चावल, हम लोगों की तरफ ये एक मोटा चावल आता है अरवा, वो मैं चावल ली हूँ, या फिर आप खीर बनाने वाले चावल आते हैं ना, आप वो ले सकते हैं। इसे मैं अच्छे से फुला ली हूँ। अगर आप instant बनाना चाहते हैं एकदम जल्दी तो आप चावल को अच्छे से पोंछ लीजिए, उसके बाद इसे आप पीसिए। यहाँ पर पीस रही हूँ मैं फुलाकर। अगर आप फुलाकर नहीं पीस रहे हैं तो आप इस तरीके से पीस सकते हैं। तीन चार लहसुन की कलियाँ, नमक और पानी, और यहाँ पर मैं अदरक डाल के इसे स्मूथ ग्राइंड पीस लीजिए। चलिए अब इसे एक बॉल में शिफ्ट कर लेते हैं। इतना गाढ़ा बैटर हमें नहीं रखना है फ्रेंड्स, इसे बहुत पतला करना है। तो पहले मैं सभी सामानों को डाल देती हूँ, उसके बाद पतला करेंगे। यहाँ पर मैं डाली हूँ बारीक कटा हुआ धनिया, दो हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का टमाटर ग्रेटेड किया हुआ यहाँ पर मैं डाली हूँ गाजर। बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनेगा फ्रेंड्स, इसीलिए वीडियो में बने रहिए। करी पत्ता को इस तरीके से मैं कट करके डाल रही हूँ। अगर करी पत्ता आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैं डाल के डाल दी हूँ। यहाँ पर मैं ली हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच मैं ली हूँ यहाँ पर काली मिर्च पाउडर, चिली फ्लेक्स, नमक भी डाल दीजिएगा थोड़ा सा यहाँ पर स्वाद अनुसार। उसके बाद इसे करछी से इस तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। अभी भी जो बैटर है ना हमारा वो बहुत ही गाढ़ा है, चावल जो है वो बहुत ही फूलता है पकते समय, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। तो यहाँ पर पानी मैं और डाली हूँ। उसके बाद देखिए इतना पतला हमें इसे रखना है। देखिए इस तरीके से मैं दिखा दे रही हूँ आपको, एकदम इस तरीके से देखिए। और करछी में भी देखिए हमारा कितना पतला एकदम कोट बना हुआ है। इस तरीके से आप ध्यान से बैटर को देख लीजिए और इतना पतला बैटर बनाइएगा। चलिए अब फटाफट से इसे बना लेते हैं। पैन में हल्का तेल एकदम डालिएगा, उसके बाद इस तरीके से फैलाते हुए इसे डाल दीजिए। देखिए ये चावल जो है ना वो बहुत ही गाढ़ा टेक्सचर ये अपने आप खुद भी खुद ही धर लेगी, इसलिए यहाँ पर मैं बहुत पतला, अगर आपको थोड़ा मोटा लग रहा है तो पानी यहाँ पर आप और डालिएगा। उसके बाद हल्का तेल डालकर इसे एक साइड अच्छे से पहले पैन से छूट जाए तब उसके बाद इसे आप पलटिएगा।
दोनों साइड से अच्छे से सेक लीजिए, उसके बाद इसे निकाल लीजिए पैन से। है ना एकदम फ्रेंड्स आसान, एकदम नाश्ता बहुत ही आसान है। सुबह के ब्रेकफास्ट में आप बना रहे हैं ना तो ये आप बना सकते हैं, बहुत ईजी बन भी जाती है और खाने में भी तो इतनी टेस्टी और कुरकुरी बनी है ना कि आप जो नॉर्मल डोसा बनाते हैं ना आप वो भी भूल जाएंगे। और इसे कोई सा भी पैन में भी बना सकते हैं या आपके पास लोहे की भी तवा है ना तो आप उसमें भी बना सकते हैं, उसमें भी ये ईजिली बन जाएगी। तो सभी को मैं बना कर कर ली हूँ रेडी, आप देख सकते हैं सभी डोसा को मैं इस तरीके से बना के कर ली हूँ रेडी। देखिए चावल का डोसा एकदम बहुत ही क्रिस्पी बना है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही टेस्टी भी बना है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं कर ली हूँ इसकी प्लेटिंग, देख सकते हैं आप लोग ढेर सारे मैं नाश्ता बनाकर रेडी कर ली हूँ। बहुत ही कुरकुरी और बहुत ही क्रिस्पी बनी है ये नाश्ता, देख सकते हैं। अब मैं तोड़कर भी दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स आप इसके लिए एक चटनी भी बना सकते हैं। चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, वहाँ से आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पर चटनी की रेसिपी नहीं डाली हूँ। आई होप कि हमारी ये यूनिक डोसा की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। फ्रेंड्स पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपने सेहत का ख्याल रखिए। Take care, bye bye.